नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ravi study I Q G K पर। आज मैं आपके लिए जनवरी दो हज़ार बीस के बेस्ट पचास क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूं। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड लिए हैं, अच्छे लेवल के लिए हैं, वही क्वेश्चन लिए हैं जो क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है कि हर एग्जाम के लिए करंट अफेयर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, तो मैंने आपके लिए इस वीडियो में जनवरी दो हज़ार बीस के सर्वश्रेष्ठ पचास क्वेश्चन शामिल किए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत के अट्ठाईसवें थल सेना प्रमुख कौन बने हैं? सही आंसर इसका ऑप्शन सी मनोज मुकुंद नरवणे। मनोज मुकुंद नरवणे को भारत का अट्ठाईसवां थल सेना प्रमुख नियुक्त किया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। फ्रेंड्स, यहाँ पे बात हुई है थल सेना की। थल सेना को हम इंडियन आर्मी भी कहते हैं, थल सेना को हम इंडियन आर्मी भी बोलते हैं। थल सेना की स्थापना हुई थी एक अप्रैल अठारह सौ पंचानवे को। थल सेना का मुख्यालय है नई दिल्ली में। हर साल पंद्रह जनवरी को थल सेना दिवस के रूप में मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। और फ्रेंड्स, हाल ही में हमारे देश में नए सी डी एस नियुक्त हुए हैं। सी डी एस का फुल फॉर्म है chief of defence staff. Chief of defence staff यानी सी डी एस नए नए नियुक्त हुए हैं, उनका नाम है विपिन रावत। ये भी आपने ध्यान रखना है। और फ्रेंड्स, वायुसेना के प्रमुख भी नए बने हैं, उनका नाम है air marshal R K S Bhadauria. और नौसेना प्रमुख का नाम है एडमिरल करमवीर सिंह, ये भी आपने ध्यान रखना है। और भारतीय तटरक्षक बल के भी प्रमुख नए बने हैं, उनका नाम है कृष्ण स्वामी नटराजन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन सा शहर स्वच्छ सर्वेक्षण में शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर है ऑप्शन सी इंदौर शहर। इंदौर शहर मध्य प्रदेश राज, राज्य में स्थित है और इंदौर शहर जो है ये स्वच्छ सर्वेक्षण में शीर्ष स्थान पर है, मतलब नंबर एक पर रहा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी आपके एग्जाम के लिए। फ्रेंड्स, मैंने आपको बताया कि इंदौर शहर जो है मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। बात हुई है मध्य प्रदेश राज्य की। मध्य प्रदेश राज्य की राजधानी भोपाल है और यहाँ के मुख्यमंत्री का नाम है कमलनाथ, जो कि कांग्रेस पार्टी से हैं। और मध्य प्रदेश के गवर्नर का नाम है लालजी टंडन, ये भी आपने ध्यान रखना है। और मध्य प्रदेश के उच्च न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश हैं उनका नाम है अजय कुमार मित्तल, ये भी आपने ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, रेलवे सुरक्षा बल, जिसे कि हम आर पी एफ के नाम से भी जानते थे, का नाम बदलकर क्या रखा गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए रेलवे सुरक्षा बल सेवा, यानी कि R P F S, railway protection force service. ठीक है, ये इंग्लिश में फुल फॉर्म है, हिंदी में है रेलवे सुरक्षा बल सेवा। ये आर पी एफ का नाम बदलकर रखा गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। फ्रेंड्स, यहाँ पे बात हुई है भारतीय रेलवे की। भारतीय रेलवे का मुख्यालय है नई दिल्ली में है। वर्तमान में हमारे देश के रेलवे मंत्री हैं पीयूष गोयल, ये आपने ध्यान रखना है। रेलवे बोर्ड के चेयरमैन हैं विनोद कुमार यादव और आर पी एफ एस के महानिदेशक, यानी कि जिसका नाम पहले आर पी एफ था अब बदल के आर पी एफ एस कर दिया गया है। इसके महानिदेशक है फ्रेंड्स अरुण कुमार, ये भी नाम आपने याद रखना है। अरुण कुमार महानिदेशक है रेलवे सुरक्षा बल सेवा यानी आर पी एफ एस के। और फ्रेंड्स आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि स्वतंत्र भारत के पहले रेलवे मंत्री कौन थे? आपका आंसर होगा जॉन मथाई। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस मेट्रो स्टेशन का नाम बदलकर सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन रखा गया है? ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है। सही आंसर है option D Pragati Maidan metro station. Friends Pragati Maidan metro station Delhi metro का हिस्सा है, ठीक है। प्रगति मैदान मेट्रो स्टेशन का नाम बदलकर अब रख दिया गया है सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन। ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। और फ्रेंड्स यहाँ पे बात हुई है मेट्रो की। आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि भारत में मेट्रो मैन के नाम से किसे जाना जाता है? तो फ्रेंड्स आपका आंसर होगा ई श्रीधरन। ई श्रीधरन को भारत में मेट्रो मैन के नाम से जाना जाता है। मैंने यहाँ पे बताया कि प्रगति मैदान का नाम बदल के सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन रखा गया है, ठीक है। प्रगति मैदान मैंने आपको बताया दिल्ली मेट्रो का हिस्सा है। बात हुई है यहाँ पे दिल्ली मेट्रो की। इससे भी दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनते हैं आपके एग्जाम के लिए। दिल्ली मेट्रो के वर्तमान में अध्यक्ष हैं दुर्गा शंकर मिश्रा, ये नाम आपने याद रखना है। अध्यक्ष हैं दिल्ली मेट्रो के दुर्गा शंकर मिश्रा और एम डी हैं मन, मंजू सिंह, ठीक है, मंगू सिंह, मंगू सिंह एम डी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, दृष्टिहीनों के लिए मनी ऐप को किसने लॉन्च किया है? सही आंसर है option D R B I. R B I ने दृष्टिहीनों के लिए मनी ऐप को लॉन्च किया है। फ्रेंड्स यहाँ पे बात हुई है आर बी आई की। आर बी आई का फुल फॉर्म होता है Reserve Bank of India, Hindi में बोलते हैं भारतीय रिजर्व बैंक। आपसे पूछा जाता है कि आर बी आई का हेडक्वार्टर यानी मुख्यालय कहाँ पर है? आर बी आई का मुख्यालय है मुंबई में। और आर बी आई की स्थापना हुई थी एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को। और वर्तमान में आर बी आई के गवर्नर हैं श्री शक्तिकांत दास। और आर बी आई ने मनी ऐप को लॉन्च किया है दृष्टिहीन लोगों के लिए, ठीक है, यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। फ्रेंड्स आपको क्वेश्चन का लेवल देख के पता लग गया होगा कि सभी क्वेश्चन मैं आपके लिए एक अच्छे लेवल के लेके आया हूँ जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। अगला क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है, रेलवे बोर्ड का चेयरमैन फिर से कौन बने हैं? सही आंसर इसका option A V K Yadav. V K Yadav जिनका पूरा नाम है विनोद कुमार यादव, इनको रेलवे बोर्ड का फिर से चेयरमैन नियुक्त कर दिया गया है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। और रेलवे के बारे में पूरी जानकारी मैं आपको ऊपर दे चुका हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, सी ए ए के विरोध में प्रस्ताव पास करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? सही आंसर है ऑप्शन ए केरल राज्य। केरल राज्य जो है भारत का, ये सी ए ए के विरोध में प्रस्ताव पास करने वाला पहला राज्य बन चुका है। फ्रेंड्स यहाँ पे वर्ड आया है सी ए ए। सी ए ए का फुल फॉर्म है सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, हिंदी में फुल फॉर्म होता है नागरिकता संशोधन अधिनियम, ठीक है, अब नागरिकता संशोधन कानून जो है ये सी ए ए का फुल फॉर्म होता है। फ्रेंड्स यहाँ पे बात हुई है केरल राज्य की। केरल राज्य जो है सी ए ए के विरोध में प्रस्ताव पास करने वाला पहला राज्य बना है। केरल की राजधानी है तिरुवनंतपुरम। केरल के मुख्यमंत्री हैं पिनाराई विजयन। केरल के राज्यपाल हैं आरिफ मोहम्मद खान, ठीक है, ये भी आपने ध्यान रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, किस राज्य में इसरो ने छोटे उपग्रह के प्रक्षेपण के लिए नया केंद्र स्थापित करने की घोषणा की है? सही आंसर है ऑप्शन सी तमिलनाडु। तमिलनाडु राज्य जो है भारत का, यहाँ पर इसरो ने छोटे उपग्रह के प्रक्षेपण के लिए नया केंद्र स्थापित करने की घोषणा की है। फ्रेंड्स यहाँ पे राज्य आया है तमिलनाडु। तमिलनाडु की राजधानी है चेन्नई। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री हैं के पलानीस्वामी। तमिलनाडु के गवर्नर हैं बनवारी लाल पुरोहित। ठीक है फ्रेंड्स, ये तो बात हो गई तमिलनाडु की, जहां पर इसरो ने छोटे उपग्रह के प्रक्षेपण के लिए नया केंद्र स्थापित करने की घोषणा की है। फ्रेंड्स यहाँ पे एक वर्ड आया है इसरो। आपको इसरो का फुल फॉर्म पता होना चाहिए। इसरो का फुल फॉर्म है Indian Space Research Organisation, Hindi में होता है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन। इसरो का मुख्यालय है बेंगलुरु शहर में। ठीक है, बेंगलुरु कहाँ पे है? कर्नाटक राज्य में है। इसरो की स्थापना हुई थी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को। इसरो के संस्थापक हैं विक्रम साराभाई और इसरो के मैंने वर्तमान में अध्यक्ष हैं के सिवन। ये भी आपने ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया जाता है? सही आंसर इसका ऑप्शन डी चार जनवरी को हर साल विश्व ब्रेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। फ्रेंड्स यहाँ पे शब्द आया है ब्रेल। विश्व ब्रेल दिवस हम इसलिए मनाते हैं क्योंकि साइंटिस्ट थे जिनका नाम था लुइस ब्रेल। इन्होंने फ्रेंड्स जो जो मतलब लोग नेत्रहीन होते हैं उस उनके लिए ब्रेल लिपि की खोज करी थी। ब्रेल लिपि एक स्पेशल प्रकार की लिपि होती है जिससे कि जो नेत्रहीन लोग होते हैं वो पढ़ सकते हैं। तो लुइस ब्रेल ने ब्रेल लिपि की खोज करी थी, तो इन्हीं का जन्म दिवस होता है चार जनवरी को, जिसको हम विश्व ब्रेल दिवस के रूप में मनाते हैं। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। फ्रेंड जितने भी जनवरी महीने में महत्वपूर्ण दिवस आए हैं वो मैं आपको एक बार रिवीजन करवा देता हूँ क्योंकि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहते हैं। एक जनवरी को डी आर डी ओ दिवस मनाया जाता है। चार जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है जो हमारा क्वेश्चन था। नौ जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। दस तारीख को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। बारह तारीख को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। पंद्रह जनवरी को भारतीय थल सेना दिवस मनाया जाता है। चौबीस जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। पच्चीस तारीख को राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। छब्बीस तारीख को गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। तीस जनवरी को विश्व कुष्ठ निवारण दिवस मनाया जाता है और आखिरी है तीस जनवरी को ही शहीद दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। सरदार पटेल सरदार वल्लभ भाई पटेल की दूसरी सबसे ऊंची प्रतिमा का अनावरण कहाँ हुआ है? सही आंसर इसका ऑप्शन डी अहमदाबाद। गुजरात गुजरात राज्य में अहमदाबाद शहर है, यहाँ पर सरदार पटेल की दूसरी प्रतिमा का अनावरण किया गया है। और फ्रेंड जो सरदार वल्लभ भाई पटेल है, ये इसमें इस, इसकी जो सब इनकी जो सबसे ऊंची मूर्ति है उसको हम स्टैचू ऑफ यूनिटी के नाम से जानते हैं, जिसकी ऊंचाई है एक सौ बयासी मीटर। ठीक है, ये भी आपने ध्यान रखना है और ये भी गुजरात में ही स्थित है। ठीक है, ये आपने ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, किस संस्थान ने दो हज़ार बीस को year of nurse and midwife घोषित किया है? सही आंसर है option C W H O and midwife घोषित किया है डब्ल्यू एच ओ ने। फ्रेंड्स यहाँ पे वर्ड आया है W H O. W H O का फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, और हिंदी में फुल फॉर्म होता है विश्व स्वास्थ्य संगठन, डब्ल्यू एच ओ का फुल फॉर्म। स्थापना हुई थी सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को। मुख्यालय है जेनेवा शहर में। जेनेवा कहाँ पे है? स्विट्जरलैंड देश में है, ठीक है। और डब्ल्यू एच ओ के अध्यक्ष हैं टेड्रोस एड्रेनोम, ये नाम आपने याद रखना है, टेड्रोस एड्रेनोम अध्यक्ष हैं डब्ल्यू एच ओ के, यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन को ऑर्गेनाइजेशन के। और दो हज़ार बीस को डब्ल्यू एच ओ ने नर्स एंड मिडवाइफ घोषित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस शहर में डिफेंस एक्सपो दो हज़ार बीस का आयोजन हुआ है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी लखनऊ। लखनऊ शहर में डिफेंस एक्सपो दो हज़ार बीस का आयोजन किया गया है। फ्रेंड्स यहाँ पे लखनऊ शहर आया है, लखनऊ है उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित, ठीक है। और डिफेंस एक्सपो दो हज़ार बीस का आयोजन लखनऊ शहर में ही हुआ है, ठीक है। बात हुई है उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है, यहाँ के मुख्यमंत्री आदित्य आदित्यनाथ हैं, ठीक है, योगी आदित्यनाथ है, और यहाँ के गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल, ये भी आपने ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, किस राज्य ने कर्मचारियों के महंगाई भत्ते में पाँच प्रतिशत की वृद्धि की है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए गुजरात। गुजरात राज्य की सरकार ने कर्मचारियों के महंगाई भत्ते में पाँच प्रतिशत की वृद्धि कर दी है। फ्रेंड्स यहाँ पे गुजरात राज्य आया है, गुजरात की राजधानी गांधीनगर है, ठीक है, ये आपने ध्यान रखना है। गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपानी हैं, गुजरात के गवर्नर हैं आचार्य देवव्रत। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, इस वीडियो में मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट पचास क्वेश्चन करवाने वाला हूं। जब आपके पचास क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे, सभी क्वेश्चन एक बार फिर से रिवीजन भी करवाने वाला हूं, ताकि फ्रेंड्स आपको सभी के सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में अच्छे से समझ में आ जाए और याद भी हो जाए। फ्रेंड्स ये सबसे बेहतरीन तरीका होता है पढ़ने का, पहले आप पढ़ो उसके बाद आप रिवीजन कर लो। तो मैं आपको उसी बेहतरीन तरीके से पढ़ा रहा हूँ और उसके बाद लास्ट में मैंने आपके लिए दस क्वेश्चन का टेस्ट भी रखा है। फ्रेंड्स मैं आपको इतनी शॉर्ट ही देता हूँ, पूरा वीडियो देखने के बाद एक एक क्वेश्चन आपको इसी वीडियो में हमेशा के लिए याद होने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस राज्य की सरकार ने सी एम ऐप को लॉन्च किया है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश राज्य की सरकार ने सी एम ऐप को लॉन्च किया है। फ्रेंड्स यहाँ पे हिमाचल प्रदेश आया है, हिमाचल प्रदेश की राजधानी है शिमला, ठीक है, और हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं जयराम ठाकुर और यहाँ के गवर्नर का नाम है बंडारू दत्तात्रेय, ये भी आपने ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, सोलहवां प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए नौ जनवरी को। नौ जनवरी को सोलहवां प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट है ये, नाडा ने वेट लिफ्टर सरबजीत कौर पर कितने साल का प्रतिबंध लगाया है? सही आंसर है ऑप्शन डी चार साल। चार साल का प्रतिबंध लगाया है नाडा ने वेट लिफ्टर सरबजीत कौर के ऊपर, ठीक है। फ्रेंड्स यहाँ पे वर्ड आया है नाडा, आपको नाडा का फुल फॉर्म पता होना चाहिए क्योंकि एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। नाडा का फुल फॉर्म होता है national anti doping agency, Hindi में फुल फॉर्म होता है राष्ट्रीय डोपिंग विरोधी संस्था। नाडा की स्थापना हुई थी चौबीस नवंबर दो हज़ार पाँच को, मुख्यालय है नई दिल्ली में, और नाडा के अध्यक्ष आपके लिए इंपॉर्टेंट है, वो है नवीन अग्रवाल।
अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, किस राज्य में धानु जात्रा महोत्सव का शुभारंभ हुआ है? सही आंसर है ऑप्शन सी उड़ीसा राज्य जो है भारत का, इस राज्य में धानु जात्रा महोत्सव का शुभारंभ हुआ है। फ्रेंड्स यहाँ पे राज्य आया है उड़ीसा। उड़ीसा की राजधानी है भुवनेश्वर। उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक हैं और यहाँ के गवर्नर हैं गणेशी लाल। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं फ्रेंड्स, के बाद जो रिवीजन करवा रहा हूँ वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस राज्य के परिवहन निगम ने व्हाट्सएप सेवा दामिनी शुरू किया है? सही आंसर है ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश राज्य की परिवहन निगम ने व्हाट्सएप सेवा दामिनी को शुरू किया है। इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, यहाँ पे उत्तर प्रदेश आया है। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। यहाँ के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं, गवर्नर है आनंदीबेन पटेल और ये दामिनी ऐप बेसिकली महिलाओं की सुरक्षा के लिए बनाया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, गिनी बिसाऊ देश के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन सी उमारो सिस्कोको एम्बालो को गिनी बिसाऊ देश का नया राष्ट्रपति नियुक्त किया गया है। यहाँ पे गिनी बिसाऊ देश आया है। गिनी बिसाऊ देश अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। बिसाऊ यहाँ की राजधानी है और यहाँ की फ्रेंड जो करेंसी है वो है फ्रैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस देश में जनरल कासिम सुलेमानी को अमेरिका ने मार दिया है? तो सही आंसर इसका ऑप्शन ए ईरान देश के जो जनरल थे कासिम सुलेमानी, इनको अमेरिका ने मार दिया है। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, अभिनव कुमार के कार्यकाल को दो हज़ार इक्कीस तक बढ़ा दिया गया है, ये कौन है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी बी एस एफ के महानिरीक्षक हैं। बी एस एफ के महानिरीक्षक हैं अभिनव कुमार, जिनका कार्यकाल दो हज़ार इक्कीस तक बढ़ा दिया गया है। फ्रेंड्स यहाँ पे वर्ड आया है बी एस एफ। बी एस एफ का फुल फॉर्म होता है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, हिंदी में फुल फॉर्म होता है इसका सीमा सुरक्षा बल। और बी एस एफ की स्थापना हुई थी एक दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ को। बी एस एफ के महानिदेशक हैं वी के जौहरी। बी एस एफ का मुख्यालय है नई दिल्ली में। और बी एस एफ का मोटो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, वो है जीवन पर्यंत कर्तव्य। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, मिस टीन इंटरनेशनल दो हज़ार उन्नीस का खिताब किसने जीता है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी आयुषी ढोलकिया। आयुषी ढोलकिया ने मिस टीन इंटरनेशनल दो हज़ार उन्नीस का खिताब जीता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। फ्रेंड्स मैं एक आपको एक गुड न्यूज़ दे देता हूँ कि हमारा करंट अफेयर का चैनल आ गया है, Ravi study I Q G K two point zero नाम से है। यूट्यूब पे सर्च करना है आपको Ravi study I Q G K two point zero. Daily current affair की वीडियो आती है सुबह चार बजे। और फ्रेंड्स हम हम जो प्रीवियस जो हम पी डी एफ प्रोवाइड करते हैं सबसे बेस्ट क्वालिटी का पी डी एफ है पूरे यूट्यूब पे, क्योंकि फ्रेंड्स हमारा जो पी डी एफ होता है बिल्कुल एक्सप्लेन किया होता है, मतलब सब कुछ उसमें ऑलरेडी एक्सप्लेन किया होता है हमारे पी डी एफ में। तो फ्रेंड्स आप Ravi study I Q G K two point zero को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। आप मुझसे टेलीग्राम पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे जुड़ सकते हो Ravi study I Q G के नाम से, लेकिन आप जो चैनल है फ्रेंड्स इसे जरूर सब्सक्राइब करिए Ravi study I Q G K two point zero.
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल का सलाहकार किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी राजीव राय भटनागर। राजीव राय भटनागर को जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल का सलाहकार नियुक्त किया गया है। फ्रेंड्स आप सभी को पता होना चाहिए कि जम्मू कश्मीर जो है अब भारत का केंद्र शासित प्रदेश बन गया है। ठीक है, पहले जम्मू कश्मीर राज्य हुआ करता था, लेकिन अनुच्छेद तीन सौ सत्तर खत्म होने के बाद अब ये केंद्र शासित प्रदेश बन गया है। जम्मू कश्मीर के जो उपराज्यपाल है फ्रेंड्स उनका नाम है गिरीश चंद्र मुर्मू। ठीक है, और गिरीश चंद्र मुर्मू का सलाहकार नियुक्त किया गया है अभी राजीव राय भटनागर को। ठीक है, ये भी आपने ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, किस राज्य में मिशन इंद्रधनुष टू पॉइंट ज़ीरो का दूसरा संस्करण आयोजित हुआ है? सही आंसर है ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश राज्य में मिशन इंद्रधनुष टू पॉइंट ज़ीरो का दूसरा संस्करण आयोजित किया गया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत और किस देश के बीच द्विपक्षीय नौसैनिक अभ्यास नसीम अल बहर आयोजित किया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन डी ओमान। भारत और ओमान देश के बीच द्विपक्षीय नौसैनिक अभ्यास नसीम अल बहर को आयोजित किया गया है। फ्रेंड्स यहाँ पे बात हुई है भारतीय नौसेना की। नौसेना, भारतीय नौसेना को हम इंडियन नेवी भी कहते हैं। आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि इंडियन नेवी का मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में है। और हर साल चार दिसंबर को नौसेना दिवस मनाया जाता है। और वर्तमान में नौसेना अध्यक्ष हैं एडमिरल करमवीर सिंह। यहाँ पे एक देश आ गया है ओमान। ओमान की राजधानी है फ्रेंड्स मस्कट। ठीक है, ये आपने ध्यान रखना है, मस्कट ओमान की राजधानी है। और ओमान की जो फ्रेंड्स करेंसी है वो है ओमानी रियाल, ये भी आपने ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, क्रोएशिया देश के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? सही आंसर है इसका option B Zoran Milanovic. Zoran Milanovic को क्रोएशिया देश का नया राष्ट्रपति नियुक्त किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और फ्रेंड्स यहाँ पे जो क्रोएशिया है इसकी राजधानी जागरेब है और यहाँ की जो करेंसी है वो कूना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस शहर में एक सौ सातवीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन हुआ है? सही आंसर है ऑप्शन ए बेंगलुरु शहर। बेंगलुरु शहर आपको पता होना चाहिए कर्नाटक राज्य की राजधानी है। यहाँ पर एक सौ सातवीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन किया गया है। इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किसे लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पत्रकारिता पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी संजय गुप्ता। संजय गुप्ता को लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पत्रकारिता पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, किस शहर में अटल कैंटीन का शुभारंभ किया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी करनाल। करनाल हरियाणा राज्य में स्थित है। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए किस राज्य में अटल कैंटीन का शुभारंभ हुआ है, आपका आंसर हरियाणा राज्य होगा। शहर की बात होगी करनाल शहर में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विश्व पुस्तक मेले का अट्ठाईसवां संस्करण किस शहर में आयोजित हुआ है? सही आंसर है ऑप्शन सी नई दिल्ली। नई दिल्ली में विश्व पुस्तक मेले का अट्ठाईसवां संस्करण आयोजित किया गया है।
अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत के किस शहर में स्वचालित कार पार्किंग का उद्घाटन किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी नई दिल्ली। नई दिल्ली शहर में स्वचालित कार पार्किंग का उद्घाटन किया गया है। नई दिल्ली भारत की राजधानी है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग का पहला अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी सुरेश चंद्र शर्मा को राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग का पहला अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है हमारा, कौन सा शहर खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स के पहले संस्करण की मेजबानी करेगा? सही आंसर है ऑप्शन बी भुवनेश्वर। भुवनेश्वर शहर खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स के पहले संस्करण की मेजबानी करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। और फ्रेंड्स भुवनेश्वर उड़ीसा राज्य की राजधानी है। एफ एस आई की रिपोर्ट के अनुसार भारत के किस राज्य में सबसे बड़ा वन क्षेत्र है? सब सही आंसर है ऑप्शन सी मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश राज्य जो है भारत का, यहाँ पर एफ एस आई की रिपोर्ट के अनुसार सबसे बड़ा वन क्षेत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, उड़ीसा राज्य का श्रम आयुक्त कौन बने हैं? सही आंसर है option C N Tirumala Naik. N Tirumala Naik को उड़ीसा राज्य का श्रम आयुक्त नियुक्त किया गया है। भारत के किस राज्य में स्वचालित कार पार्किंग का उद्घाटन किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी नई दिल्ली। भारत की राजधानी नई दिल्ली में स्वचालित कार पार्किंग का उद्घाटन किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग का पहला अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? सही आंसर इसका ऑप्शन बी सुरेश चंद्र शर्मा। सुरेश चंद्र शर्मा को राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग का पहला अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, कौन सा शहर खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स के पहले संस्करण की मेजबानी करेगा? सही आंसर है ऑप्शन बी भुवनेश्वर। उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स के पहले संस्करण का आयोजन होगा। इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, एफ एस आई की रिपोर्ट के अनुसार भारत के किस राज्य में सबसे बड़ा वन क्षेत्र है? सही आंसर है ऑप्शन सी मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में एफ एस आई की रिपोर्ट के अनुसार सबसे बड़ा वन क्षेत्र है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, ओडिशा राज्य का श्रम आयुक्त कौन बने हैं? सही आंसर है option C N Tirumala Naik. N Tirumala Naik को उड़ीसा राज्य का श्रम आयुक्त नियुक्त किया गया है। फ्रेंड्स के बाद जो मैं आपको रिवीजन करवाने वाला हूं वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा और लास्ट में दस क्वेश्चन का जो टेस्ट रखा है मैंने वो आप जरूर अटेम्प्ट करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस देश के ओलंपिक संघ ने दो हज़ार बीस के राष्ट्रमंडल खेलों के बहिष्कार का निर्णय वापस ले लिया है? सही आंसर है ऑप्शन डी भारत। भारत ने ओलंपिक संघ भारत ने ओलंपिक भारत के ओलंपिक संघ ने दो हज़ार बीस के राष्ट्रमंडल खेलों के बहिष्कार का निर्णय वापस ले लिया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत ने किस ई कॉमर्स कंपनी के साथ समझौता किया है? सही आंसर है option A Flipkart. Flipkart e commerce company के साथ भारत ने समझौता किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय हरित वाहिनी योजना को किस राज्य में शुरू किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन सी जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर अब केंद्र शासित प्रदेश बन गया है, यहाँ पर राष्ट्रीय हरित वाहिनी योजना को शुरू किया गया है। फ्रेंड्स ये टॉप फिफ्टी क्वेश्चन है जनवरी दो हज़ार बीस के। इसके बाद फ्रेंड्स मैं आपके लिए टॉप दो सौ क्वेश्चन लेकर आने वाला हूँ, वो वीडियो भी आप जरूर देखना और ऐसे ही मैं आपके लिए सभी महीने के लेकर आऊँगा, तो पूरा वीडियो आप फ्रेंड्स जरूर देखना। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, किस राज्य में लाई हरा ओबा पर्व शुरू हुआ है? सही आंसर है ऑप्शन ए त्रिपुरा। त्रिपुरा राज्य में लाई हरा ओबा पर्व को शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ग्लोबल बिहार एक्सीलेंस अवार्ड दो हज़ार उन्नीस से किनको सम्मानित किया गया है? सही आंसर है option D Piyush Jaiswal. Piyush Jaiswal को ग्लोबल बिहार एक्सीलेंस अवार्ड दो हज़ार उन्नीस से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी पर चढ़ने वाले सबसे कम उम्र की महिला कौन बनी है? सही आंसर है option A Malavath Purna. Malavath Purna Antarctica की सबसे ऊंची चोटी पर चढ़ने वाली सबसे कम उम्र की महिला बनी है। फ्रेंड्स ये जो अंटार्कटिका है ये पांचवा सबसे बड़ा महाद्वीप है और अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी का नाम है mount Mount Vinson. Next question है, इस्माइल कानी को किस देश का नया कमांडर नियुक्त किया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी ईरान। ईरान का नया कमांडर नियुक्त किया गया है इस्माइल कानी को। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, किस देश ने मदर ऑफ ऑल बम्स का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? सही आंसर है ऑप्शन ए चीन। चीन देश ने मदर ऑफ ऑल बम्स का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, रामनाथ गोयनका पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर है option C S Vijay Kumar. S Vijay Kumar को रामनाथ गोयनका पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वे योग विज्ञान सभा का आयोजन किस शहर में हुआ है? सही आंसर है ऑप्शन डी बेंगलुरु। बेंगलुरु शहर जो कि कर्नाटक राज्य की राजधानी है, यहाँ पर योग विज्ञान सभा का आयोजन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस शहर में पांचवें वैश्विक ड्रोसोफिला सम्मेलन आयोजित हुआ है? सही आंसर है ऑप्शन बी पुणे। महाराष्ट्र में स्थित है पुणे शहर, यहाँ पर पांचवा वैश्विक ड्रोसोफिला सम्मेलन आयोजित हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, महाराष्ट्र का पत्रकार दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन सी छह जनवरी को महाराष्ट्र का पत्रकार दिवस मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, हेस्टिंग्स अंतर्राष्ट्रीय शतरंज कांग्रेस का खिताब किसने जीता है? सही आंसर इसका option A P Mangesh Chandran. P Mangesh Chandran को हेस्टिंग्स अंतर्राष्ट्रीय शतरंज कांग्रेस का खिताब जीता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस देश ने अमेरिकी सेना को आतंकवादी घोषित किया है? सही आंसर है ऑप्शन बी ईरान। ईरान देश ने अमेरिकी सेना को आतंकवादी घोषित किया है। अगला क्वेश्चन है, किस शहर ने समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र की बैठक का आयोजन किया है? सही आंसर इसका ऑप्शन डी कोची शहर। कोची शहर में समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र की बैठक का आयोजन किया गया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत ने किस देश के साथ ए के दो सौ तीन असॉल्ट राइफल्स के लिए एम ओ यू का पर हस्ताक्षर किए हैं? सही आंसर है ऑप्शन डी रूस। रूस देश के साथ भारत ने ए के दो सौ तीन असॉल्ट राइफल्स के लिए एम ओ यू पे हस्ताक्षर किए हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, अमित शाह के द्वारा क्रम योद्धा ग्रंथ पुस्तक का विमोचन किया गया है, यह पुस्तक किस पर लिखी गई है? सही आंसर है ऑप्शन ए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ऊपर लिखी गई है पुस्तक क्रम योद्धा ग्रंथ, और इस पुस्तक का विमोचन किया है अमित शाह ने, और अमित शाह वर्तमान में हमारे देश के गृह मंत्री हैं। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत के किस राज्य में Vikram Sarabhai children innovation centre की स्थापना की जाएगी? सही आंसर है ऑप्शन सी गुजरात। गुजरात राज्य में Vikram Sarabhai children innovation centre की स्थापना की जाएगी। भारत के किस राज्य में चौथा बक्सा बर्ड फेस्टिवल शुरू हुआ है? सही आंसर है ऑप्शन सी पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल में चौथा बक्सा बर्ड फेस्टिवल शुरू हुआ है। आखिरी क्वेश्चन कर रहे हैं इस वीडियो का, इसके बाद मैंने आपको सभी क्वेश्चन का रिवीजन करवाने वाला हूं। पेड्रो संचेज किस देश के प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं? सही आंसर है ऑप्शन डी स्पेन। स्पेन देश के प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं पेड्रो संचेज। इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स मैंने आपको ये पचपन क्वेश्चन करवाए, उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अब फ्रेंड्स मैं आपको इन सभी क्वेश्चन का फटाफट से रिवीजन करवाने वाला हूं, ताकि फ्रेंड्स आपको सभी के सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में अच्छे से समझ में आ जाएं और याद भी हो जाएं। लास्ट में मैंने आपके लिए दस क्वेश्चन का ऑनलाइन टेस्ट रखा है। उससे पहले मैं आपको एक छोटी सी गुड न्यूज़ दे देता हूँ कि हमारा करंट अफेयर का चैनल आ गया है Ravi study I Q G K two point zero. इसे फ्रेंड्स आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बहुत ही एक्सपर्ट लेवल का फ्रेंड्स करंट अफेयर पढ़ाया जाता है और डिटेल वाला पी डी एफ दिया जाता है और डेली चार बजे वीडियो आती है हमारी करंट अफेयर की। तो friends Ravi study I Q G K two point zero का आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं रिवीजन फर्स्ट क्वेश्चन से। भारत के अट्ठाईसवें थल सेना प्रमुख कौन बने हैं? आंसर है मनोज मुकुंद नरवणे। कौन सा शहर स्वच्छ सर्वेक्षण में शीर्ष स्थान पर रहा है? आंसर है इंदौर। रेलवे सुरक्षा बल आर पी एफ का नाम बदलकर क्या रखा गया है? आंसर है रेलवे सुरक्षा बल सेवा। किस मेट्रो स्टेशन का नाम बदलकर सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन रखा गया है? आंसर है प्रगति मैदान। दृष्टिहीनों के लिए मनी ऐप को किसने लॉन्च किया है? आंसर है आर बी आई ने।
रेलवे बोर्ड का चेयरमैन फिर से कौन बने हैं? आंसर है वी के यादव। सी ए ए के विरोध में प्रस्ताव पास करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? आंसर है केरल। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस राज्य में इसरो ने छोटे उपग्रह के प्रक्षेपण के लिए नया केंद्र स्थापित करने की घोषणा की है? आंसर है तमिलनाडु। विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया जाता है? आंसर है चार जनवरी को हर साल। सरदार पटेल की दूसरी सबसे बड़ी प्रतिमा का अनावरण कहाँ हुआ है? आंसर है अहमदाबाद शहर में। किस संस्थान ने दो हज़ार बीस को ईयर नर्स एंड मिडवाइफ घोषित किया है? आंसर है डब्ल्यू एच ओ। किस शहर में डिफेंस एक्सपो दो हज़ार बीस का आयोजन हुआ है? आंसर है लखनऊ शहर। किस राज्य ने कर्मचारियों के महंगाई भत्ते में पाँच प्रतिशत की वृद्धि की है? आंसर है गुजरात। किस राज्य की सरकार ने सी एम ऐप को लॉन्च किया है? आंसर है हिमाचल प्रदेश। सोलहवां प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया गया है? आंसर है नौ जनवरी को। नाडा ने वेटलिफ्टर सरबजीत कौर पर कितने साल का प्रतिबंध लगाया है? आंसर है चार साल का। किस राज्य में धानु जाता जात्रा महोत्सव का शुभारंभ हुआ है? आंसर है उड़ीसा। किस राज्य के परिवहन निगम ने व्हाट्सएप सेवा दामिनी शुरू किया है? आंसर है उत्तर प्रदेश। गिन्नू गिनी बिसाऊ देश के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? आंसर है उमारो सिस्कोको एम्बालो। किस देश में जनरल कासिम सुलेमानी को अमेरिका ने मार दिया है? आंसर है ईरान। अभिनव कुमार के कार्यकाल को दो हज़ार इक्कीस तक बढ़ा दिया गया है, यह कौन है? आंसर है बी एस एफ के महानिरीक्षक। मिस टीन इंटरनेशनल दो हज़ार उन्नीस का खिताब किसने जीता है? आंसर है आयुषी ढोलकिया। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल को सलाहकार सलाहकार किसे नियुक्त किया गया है? आंसर है राजीव राय भटनागर। किस राज्य में मिशन इंद्रधनुष टू पॉइंट ज़ीरो का दूसरा संस्करण आयोजित हुआ है? आंसर है उत्तर प्रदेश। भारत और किस देश के बीच द्विपक्षीय नौसैनिक अभ्यास नसीम अल बहर आयोजित किया गया है? आंसर है ओमान। क्रोएशिया देश के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? आंसर है जोरान मिलनोविच। किस शहर में एक सौ सातवीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन हुआ है? आंसर है बेंगलुरु। किसे लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पत्रकारिता पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? आंसर है संजय गुप्ता। किस शहर में अटल कैंटीन का शुभारंभ किया गया है? आंसर है करनाल। विश्व पुस्तक मेले का अट्ठाईसवां संस्करण किस शहर में आयोजित हुआ है? आंसर है नई दिल्ली। भारत के किस शहर में स्वचालित कार पार्किंग का उद्घाटन किया गया है? आंसर है नई दिल्ली। राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग का पहला अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? आंसर है सुरेश चंद्र शर्मा।
कौन सा शहर खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स के पहले संस्करण की मेजबानी करेगा? आंसर है भुवनेश्वर। एफ एस आई की रिपोर्ट के अनुसार भारत के किस राज्य में सबसे बड़ा वन क्षेत्र है? आंसर है मध्य प्रदेश। उड़ीसा राज्य का श्रम आयुक्त कौन बने हैं? आंसर है एन तिरुमाला नाइक। किस देश के ओलंपिक संघ ने दो हज़ार बीस के राष्ट्रमंडल खेलों के बहिष्कार का निर्णय वापस लिया है? आंसर है भारत। भारत ने किस ई कॉमर्स कंपनी के साथ समझौता किया है? आंसर है फ्लिपकार्ट। राष्ट्रीय हरित वाहिनी योजना को किस राज्य में शुरू किया गया है? आंसर है जम्मू कश्मीर। किस राज्य में लाई हराओबा पर्व शुरू हुआ है? आंसर है Tripura. Global Bihar excellence award दो हज़ार उन्नीस से किनको सम्मानित किया गया है? आंसर है पीयूष जायसवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी पर चढ़ने वाली सबसे कम उम्र की महिला कौन बनी है? आंसर है मालावत पूर्णा। इस्माइल कानी को किस देश का नया कमांडर नियुक्त किया गया है? आंसर है ईरान। किस देश ने मदर ऑफ ऑल बॉम्ब्स का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? आंसर है चीन। रामनाथ गोयनका पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर है एस विजय कुमार। योग विज्ञान सभा का आयोजन किस शहर में हुआ है? आंसर है बेंगलुरु। किस शहर में पांचवें वैश्विक ड्रोसोफिला सम्मेलन आयोजित हुआ है? आंसर है पुणे। महाराष्ट्र का पत्रकार दिवस कब मनाया गया है? आंसर है छह जनवरी को। हेस्टिंग्स अंतर्राष्ट्रीय शतरंज कांग्रेस का खिताब किसने जीता है? आंसर है पी मंगेश चंद्रन। किस देश ने अमेरिकी सेना को आतंकवादी घोषित किया है? आंसर है ईरान। किस शहर ने समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र की बैठक का आयोजन किया है? आंसर है कोची। भारत ने किस देश के साथ ए के दो सौ तीन असॉल्ट राइफल्स के लिए एम ओ यू पर हस्ताक्षर किए हैं? आंसर है रूस। अमित शाह के द्वारा कर्म योद्धा ग्रंथ पुस्तक का विमोचन किया गया, इस पुस्तक किस पर लिखी गई है? आंसर इसका नरेंद्र मोदी। भारत के किस राज्य में Vikram Sarabhai children's innovation centre की स्थापना की जाएगी? आंसर है गुजरात। भारत के किस राज्य में चौथा बक्सा बर्ड फेस्टिवल शुरू हुआ है? आंसर है पश्चिम बंगाल। पेड्रो संचेज किस देश के प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं? आंसर है स्पेन देश के। फ्रेंड्स मैंने आपको ये पचपन क्वेश्चन करवाए, फिर रिवीजन भी करवा दिया सभी क्वेश्चन का। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको सभी के सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे और याद भी हो गए होंगे इसी वीडियो में। फ्रेंड्स मैंने आपको बिल्कुल बेहतरीन तरीके से पढ़ाया है, पहले मैंने आपको पढ़ाया है, फिर सभी क्वेश्चन का मैंने आपको रिवीजन करवाया है और फ्रेंड्स अब मैंने आपके लिए दस क्वेश्चन का टेस्ट रखा है। फ्रेंड्स मेरा करंट अफेयर का चैनल है, Ravi study I Q G K two point zero friend, इसे आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बहुत ही एक्सपर्ट लेवल का करंट अफेयर पढ़ाया जाता है, ठीक है। Ravi study I Q G K two point zero YouTube पे जाके आपको सर्च करना है, ठीक है। आप मुझसे टेलीग्राम पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे जुड़ सकते हो, Ravi study I Q G K नाम से है। तो फ्रेंड चलिए स्टार्ट करते हैं टेस्ट दस क्वेश्चन का। सही आंसर जो होगा वो कमेंट करके बताना है आपने, और वीडियो कैसी लगी फ्रेंड्स आपने ये भी बताना है, ठीक है। भारत के अट्ठाईसवें थल सेना प्रमुख कौन बने हैं? चार ऑप्शन हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर, सही आंसर आपने कमेंट करके बताना है। कौन सा शहर स्वच्छ सर्वेक्षण में शीर्ष स्थान पर रहा है? चार ऑप्शन हैं आपके पास। रेलवे सुरक्षा बल आर पी एफ का नाम बदलकर क्या रखा गया है? किस मेट्रो स्टेशन का नाम बदलकर सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन रखा गया है? दृष्टिहीनों के लिए मनी ऐप को किसने लॉन्च किया है? रेलवे बोर्ड के चेयरमैन फिर से कौन बने हैं? सही आंसर आपने कमेंट करके बताना है। वीडियो कैसी लगी फ्रेंड्स आपने ये भी जरूर बताना है कमेंट करके। सी ए ए के विरोध में प्रस्ताव पास करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? किस राज्य में इसरो ने छोटे उपग्रह के प्रक्षेपण के लिए नया केंद्र स्थापित करने की घोषणा की है? विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया जाता है? सरदार पटेल की दूसरी प्रतिमा, सबसे ऊंची प्रतिमा का अनावरण कहां पर हुआ है? फ्रेंड्स मैंने आपको पचपन क्वेश्चन करवाए, फिर रिवीजन भी करवा दिया, दस क्वेश्चन का टेस्ट भी ले लिया। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करिए, कम कम से कम दस फ्रेंड के साथ शेयर भी जरूर करिए, ताकि फ्रेंड्स और भी जो स्टूडेंट्स हैं उनको फ्रेंड्स इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाए। फ्रेंड्स मैंने बिल्कुल बेहतरीन तरीके से पढ़ाया आपको। और फ्रेंड्स मेरा एक करंट अफेयर का चैनल है फ्रेंड्स, उसे आप जरूर सब्सक्राइब करिएगा, Ravi study I Q G K two point zero नाम से है, ठीक है। इसके फ्रेंड्स जो मैं आपके लिए वीडियो लेकर आऊँगा वो करंट अफेयर्स की वीडियो होगी जनवरी की दो सौ क्वेश्चन की, तो वो वीडियो फ्रेंड्स आप जरूर देखना। इसी तरह सभी महीने की लेकर आऊँगा मैं आपके लिए। और डेली साइंस की वीडियो आती है हमारे चैनल पे, करंट अफेयर की वीडियो, gk की वीडियो आती है, तो फ्रेंड्स आप वो वीडियो भी जरूर देखना, प्लेलिस्ट जरूर चेक कर लेना फ्रेंड्स, वहाँ पे सारी वीडियो की आपको सारी वीडियो आपको वहाँ पे मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.